ये पांच चीज़ें महीने में सात दिन अगर आप भिगो कर खाते हैं तो आपकी उम्र जैसे थम सी जाएगी, रुक सी जाएगी। फोर्टी में ट्वेंटी के नज़र आएंगे। कई गंभीर बीमारियां कोसों दूर रहेगी। ये पांच चीज़ें हमें रात में भिगो कर रखना है और मॉर्निंग में इसकी टेस्टी सी हेल्दी सी एक Khir बनाएंगे जो बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक बिल्कुल आराम से खाएंगे। अलग से नाश्ता बनाने की झंझट ही नहीं। इसे किस प्रकार से बनाना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट में हम कुछ हेल्दी टिप्स भी देखेंगे जो आपके हेल्थ को बेहतर बनाने में हेल्प करेगी। मॉर्निंग में हमें Khir बनानी है तो इसका प्रिपरेशन हमें नाइट में सोने से पहले ही करके रखना है। एक बाउल लेना है और उसमें दस किशमिश हमें ऐड कर देने हैं। सारे पांचों चीज़ें हमें एक ही बाउल में सोक करने के लिए रखना है। तो सबसे फर्स्ट ingredient आता है किशमिश। किशमिश में ढेर सारा आयरन होता है जो body में कभी भी खून की कमी नहीं आने देता है। अगर छोटे बच्चे आपके घर में बार-बार बीमार पड़ने की फ्रीक्वेंसी उनमें ज़्यादा है तो उनके लिए किशमिश बेहद बेस्ट रिजल्ट देता है। उनकी बीमार पड़ने की फ्रीक्वेंसी कम हो जाती है, उनकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, body डिटॉक्स करता है। body में जो भी विषैले पदार्थ होते हैं वो बाहर फेंकने में किशमिश बेहद फायदेमंद होता है। इसमें ढेर सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे हड्डियों को स्ट्रांग बनाता है, जॉइंट पेन दूर करता है और इसके साथ ही अलग-अलग जो गंभीर बीमारियां होती हैं, फ्यूचर में गंभीर बीमारियों का जो खतरा होता है उसे कम करने में बेहद फायदेमंद होता है। इसलिए दस किशमिश हमें लेना है। उसे सबसे पहले मैंने वॉश कर लिया है, फिर हम इस बाउल में दस किशमिश ऐड कर देंगे। नेक्स्ट चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे थ्री डेट्स, मतलब तीन खजूर इसमें ऐड करना है। खजूर में ढेर सारा फाइबर होता है, कैल्शियम होता है, प्रोटीन, फ्रुक्टोज पाया जाता है, अलग-अलग विटामिन्स पाए जाते हैं जो हमें मॉर्निंग में ही ये Khir जो, जो हम खाएंगे तो मॉर्निंग में हमें इससे ढेर सारी एनर्जी मिलेगी। अगर आप में बार-बार कब्ज़ होने की शिकायत रहती है तो उसे दूर करने में भी इसके बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं, इम्यूनिटी बूस्ट होती है। इसके साथ ही body में ये कभी भी खून की कमी नहीं आने देती है। ये जो भी क्वांटिटी मैं आपको बता रही हूँ तो वो वन पर्सन के लिए है। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो इसकी दुगनी क्वांटिटी आप कर सकते हैं। वन डे के लिए एक टाइम की जो Khir वन पर्सन के लिए है उसका ही क्वांटिटी मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ। नेक्स्ट चीज़ इसमें ऐड करेंगे चार बादाम। बादाम एंटीऑक्सीडेंट का रिच सोर्स माना जाता है। इसमें ढेर सारे अलग-अलग पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके साथ ही इसमें ढेर सारा फाइबर होने के कारण ये आपको कभी भी कब्ज़ नहीं होने देता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। फाइबर ज़्यादा होने के कारण अगर मॉर्निंग में ये Khir आप खा लेते हैं तो इससे आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगेगी और इसके कारण ही आपका वेट भी इससे लूज होगा। फोर्थ चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे एक स्पून खसखस, जिसे पॉपी सीड्स भी कहा जाता है। यह आपके कई गंभीर बीमारियों को दूर करने में हेल्प करता है। इसमें ढेर सारा आयरन पाया जाता है जो body में खून की कमी को दूर करता है। इसके साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं जो स्किन ग्लो बढ़ाने में हेल्प करता है।
आप अगर डायबिटीज़ के मरीज़ हैं या फिर आपका हमेशा ब्लड प्रेशर हाई रहता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है या फिर आप दिल के मरीज़ हैं तो आपको खसखस ज़रूर खाना चाहिए, ये आप पर दवाई का काम करेगा। इसके साथ ही अगर अगर आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम है, हमेशा सर दर्द रहता है तो आपको खसखस ज़रूर यूज़ करना चाहिए। इसमें ढेर सारे औषधीय गुण होते हैं जो आपके इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं और कई गंभीर बीमारियों से आपको बचाती है। लास्ट चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे दो स्पून ओट्स। ओट्स में ढेर सारा फाइबर होता है, इसलिए जो भी लोग डाइटिंग पर होते हैं, जो वेट लूज़ करना चाहते हैं, वो ना ओट्स का नाश्ता करते हैं। इसका यही एक रीज़न है कि इसमें ढेर सारा फाइबर होने के कारण लंबे समय तक भूख नहीं लगती है और वेट लूज़ होता है। इसके साथ ही इसमें ढेर सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। फाइबर होने के कारण मॉर्निंग में ठीक से पेट भी साफ होता है। इससे आपका जो ब्लड शुगर होता है वो कंट्रोल करने में और आपके हार्ट हेल्थ के लिए भी ये काफ़ी बेस्ट होता है। कई गंभीर बीमारियों से ये आपको दूर रखता है। मॉर्निंग में अगर आप ये ओट्स वाली खीर खा लेंगे तो पूरे दिन की एनर्जी आपको इससे मिलेगी। लंबे समय तक आपको ये एनर्जी देता है और मॉर्निंग के काम काफ़ी फास्ट होते हैं। ये सारी चीज़ें हमें एक कांच के बाउल में लेने हैं। पांच चीज़ें हमने इसमें ऐड किए हैं। रात में सोने से पाँच मिनट पहले आपको इसे भिगो कर रखना है। आप पानी में या दूध में भिगो सकते हैं। अगर बच्चे खाना पसंद करते हैं तो दूध में आप इसे सोक कर सकते हैं। अगर आपको दूध से परहेज़ है तो आप इसे पानी में भी सोक करके रख सकते हैं और नाइट के लिए कवर करके रखना है। फिर मॉर्निंग में ये अच्छे से फूल कर आता है। ये अब हमारी खीर बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। जो हमने बाउल में पांच चीज़ें सोक करने के लिए रखे हैं तो उसके सारे नेम और उसकी क्वांटिटी हम यहाँ पर मेंशन करेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। मैंने जब इसमें डेट्स ऐड किए थे तो उसके बीजे निकाल ली और उसके बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं तो खीर बनाने में बिल्कुल आसानी होगी। ये सारी चीज़ें और नाइट में अच्छे से फूल कर आती है। ये हमारा खीर बनाने के लिए सारा प्रोसेस बिल्कुल कंप्लीट तैयार है। तो अब हम इसकी खीर किस प्रकार से बनाना है वो प्रोसेस देखेंगे। खीर बनाने के लिए हमें एक पॉट लेना है और उसमें एक स्पून गाय का घी ऐड कर देना है। बच्चे खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा घी भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हमने जो पांचों चीज़ें रात में सोक करके रखी है वो सारी चीज़ें इसमें ऐड कर देना है। ऊपर से आप इसमें थोड़ा सा दूध या पानी, आधा पानी आधा दूध भी ऐड कर सकते हैं। बच्चे अगर दूध पीना पसंद करते हैं तो सिर्फ आप दूध में भी ये खीर बना सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगती है। ये खीर दो मिनट के लिए आपको उबाल लेना है। सारी चीज़ें हमने नाइट में ही सोक करके रखी है तो इसे पकने में ज़्यादा देर नहीं लगता है। जब भी ये उबलती है तो इसमें थोड़ी सी केसर ऐड कर देना है और इसके साथ ही थोड़ी सी हरी इलायची की पाउडर ऐड कर दे। उबलने के बाद इसकी गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और गर्मा गर्म सर्व करना है। काफ़ी टेस्टी लगती है और बेहद हेल्दी भी होती है। घर में सब लोग आराम से खा सकते हैं, बच्चों से लेकर बुज़ुर्गों तक। और आप खाते हैं तो दिन भर की एनर्जी इससे मिलती है और कई गंभीर बीमारियां दूर रहती है। महीने में सात दिन भी आप ये खीर बनाकर खाते हैं तो पूरे महीने की एनर्जी आपको मिलती है।
हर मंथ में सात दिन रेगुलर आप इसे मॉर्निंग में नाश्ते के तौर पर खा लेते हैं तो अलग से नाश्ता बनाने की झंझट नहीं और कई सारे हेल्थ इश्यूज क्लियर करने में इसके बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं और सारे बिल्कुल मज़े से खाते हैं। अब देखेंगे बेस्ट फाइव टिप्स जो आपके हेल्थ को बेहतर बनाने में हेल्प करेगी। फर्स्ट टिप, मॉर्निंग में छः से साढ़े छः बजे तक उठने की आदत ही कर लेनी है। ये जो टाइमिंग होता है, क्लाइमेट में वात होता है, बॉडी में भी वात का प्रकोप होता है, तो हमारे बॉडी को ये नेचर की मदद से हमारा पेट साफ करने में हेल्प करता है। मॉर्निंग में अगर ठीक से पेट साफ हो जाता है तो हमारी पूरी हेल्थ बेहतर होती है, कई बीमारियां दूर होती है, body डिटॉक्स होती है। इसके साथ ही जैसे भी आपकी आँख खुलती है तो दो ग्लास गुनगुना पानी पीना है। ये गुनगुना पानी हमारे body टेम्परेचर से मैच करता है, तो गुनगुना पानी बिल्कुल घुट घुट करके पीना है, उसमें सलाइवा मिक्स करनी है। इस प्रकार से पानी अगर पीते हैं तो आधे से ज़्यादा बीमारियां इसी से कम हो जाती है। उसके बाद फाइव मिनट्स का स्ट्रेचिंग ज़रूर करना है। फिर आपको ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स का मॉर्निंग वॉक ज़रूर करना है। इससे पूरी body एक्टिव हो जाती है। बाहर का जो फ्रेश एयर होता है वो आपको एक हैप्पी हार्मोन्स क्रिएट करने में हेल्प करता है और पूरा मूड बन जाता है। मॉर्निंग में अगर मूड हैप्पी होता है तो हमारे पूरे दिन भर के काम बिल्कुल आराम से होते हैं। उसके बाद आपको जैसे भी आप मॉर्निंग वॉक करके आते हैं तो ओनली फाइव मिनट्स का कपालभाति, फाइव मिनट का अनुलोम विलोम करना है। अगर आपके पास ज़्यादा वक्त है तो फिफ्टीन फिफ्टीन मिनट्स का आप कर सकते हैं। सेकेंड टिप, जैसे भी मॉर्निंग में आप हेल्दी Khir खाते हैं तो उसके हाफ आवर के बाद एक कोई भी सीजनेबल फ्रूट आपको खाना है जो भी मार्केट में अवेलेबल होता है। हम रात में सोते हैं, सात आठ घंटे की नींद होती है तो नींद में हमारी body को विटामिन मिनरल्स की आवश्यकता होती है। Khir खाने के बाद एक फ्रूट्स आप खा ले खाते हैं तो सोने पे सुहागा, आपकी हेल्थ बेहतर होती है क्योंकि इसमें ढेर सारे विटामिन मिनरल्स होने के कारण सारे पोषक तत्व हमारी body को मिल जाते हैं और हमारी लाइफ काफ़ी बेहतर होती है। थर्ड टिप बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, मॉर्निंग में जैसे भी आपको धूप निकलती है तो पाँच मिनट का धूप ज़रूर सेकना है। इसमें विटामिन डी की कमी पूरी तो होती है, कैल्शियम body में बढ़ता है, इसके साथ ही हमारी हड्डियां जो दर्द करती है वो कम हो जाती है, थकान कम होती है और पूरे दिन भर में एक बेस्ट बेनिफिट इसका मिलता है कि कभी भी नींद लेने की आप में आदत होगी तो आपको दिन भर में नींद नहीं आएगी, रात में एक ही सही टाइमिंग में अच्छे से और गहरी नींद आएगी। नींद अगर रात में अच्छी हो जाती है तो फिर दिन भर की एनर्जी हमारी बनी रहती है और दिन भर के काफ़ी काम अच्छे होते हैं। फोर्थ टिप, अगर आप स्किन ग्लो बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए बिल्कुल सिंपल सी टिप आपको फॉलो करनी है। पूरे दिन में सात से आठ ग्लास पानी ज़रूर पीना है। सफिशिएंट पानी अगर आप पीते हैं तो इससे body डिटॉक्स होती है, सारे जो भी विषैले पदार्थ होते हैं body से बाहर निकल जाते हैं और skin अंदर से ग्लो करने लगती है। बस इतनी सिंपल सी बात है, लेकिन अगर आप इसे ठीक से फॉलो करेंगे तो body की कई व्याधि जो होती है उसे नष्ट करने में ये टिप बेहद बेस्ट रिजल्ट देती है। फिफ्थ टिप बिल्कुल सिंपल है, आप डिनर जब भी करते हैं तो सात बजे तक कंप्लीट कर लेना है, सात से साढ़े सात बजे, ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े सात चलता है। तो आपकी नींद में और खाने में अगर टू आवर्स का गैप होता है तो इन टू आवर्स में डाइजेशन का जो प्रोसेस होता है वो कंप्लीट हो जाता है। फिर आप सोते हैं तो नींद में आपकी body को रिपेयर करने के लिए वक्त मिलता है। body अगर रिपेयर होगी तो कोई भी बीमारी आपको छू भी नहीं सकती है। बस इतना ही अगर आप ये चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं, वो अगर ठीक से फॉलो कर लेते हैं तो कोई भी गंभीर बीमारियाँ आपको फ्यूचर में नहीं होंगी। बस इन्हीं बातों को ध्यान में रखना है। जो मैंने सात दिन के लिए Khir बनाने के, बना के दिखाई है, वो अगर आप खाते हैं, सिंपल से टिप्स जो है फॉलो करते हैं तो आपकी हेल्थ काफ़ी बेहतर होगी। अगर आप ये चीज़ें फॉलो करते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.